राजित शायर को मैं धर्टी जार तर्जमान हुना हैं वे पैंजी कौन जे अंदर जे ऐसातन के लवजन जरीये जाहिर कना हैं नफीज जजबन आई मुझामर जे शायर एहमंद फराज जे यारहां वर्सी मलहाई पिवने इनावाले साथ पेश आए ही रिपोर्ट जजबन जे जीजबन आफे से मुझे शेयर आफे से मुझे जारे एहमंद फराज बारहां जण्वरी 1991 इस विते कौहार परदा थे हो स्यढ़ अहमद फराज और परसी में इमेजी डिग्री वासिल करी एडुर्ट कार्ल पिशावब में तालीब दोरान उन्हें रेडियो पाकिस्तान लायव फिचर लिखन पनशूर किया अमद फराज घजल एंड़ासमा जो तमाम वड़ो शायर हो उन्हें शायरी दोने बिनी सिंफन में जदीद रंग भरे हो किताब में मिले जिस तरह सूख हुए फूल किताब में मिले अब के हम बिचले इन दकता हैं सिंफ शायरी जा कितरा ही मजमुआ शायर थी चुका है बें में सनस्थ पहने शायरी जो मजमुआ तनहा तनाशाय थी एमेरिकान खांपा हो रिड़ी पाकस्तान का धार थी और यूनिविश्टी में लेक्चिरा तर नवकरी शूग गई उनिविश्टी जी नवकरी दोरां सनस्थ शायरी जो बें मजमुआ धर्द आशूप शायर थी चेकर राटर गिल्ड पारा आदम जी ये वाड़ दिनों गयों उनिविश्टी जी नवकरी खांपा होना के उनिविश्टी चातर इसी में एकडमी अदमियात पेहरे सर्भा मुकरण के विए जी खांपा हो जनल जायर देर में खिस मजबुरन जलावतनी अख्तियार करनी पई सुना है बोले तो बातों से फूल जड़ते हैं ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं सुना है रात उसे चांद तकता रहता है सितारे बाम फलक से उतर के देखते हैं 1999-1993 एकडमी अबजाज जो चेर्मन, 1991-1993 लोक वर्सा, 1993-2026 वी ताई नेशनल बुक फांडेशन जो सर बरा रहे हैं अमद फराज जी शारी जो अंडरेजी, फ्रांसीसी, हिंदी, रुसी, योगसलावी, जर्मन ने पंजाबी बोलिन ने पर तर्जम हो करे हैं अमद फराज के अस तकलीकी पूर्जे मनता तो, 1996-1996 में आदम जी अद्बी यवाड, अमद नवे में अबासी ने वाड लिनुगे हो 1988 में इक इस पार्थ में फराज गुरक पुरी यवाड सांप परना वाजए हो सिल सिले तोर गया वो सर्दी जाते जाते वरना इतनी तुक मरासिं थे के आखे जाते